तो लालू जी का अगर इतिहास देखिएगा कांग्रेस के साथ गठबंधन के संबंध को, तो कांग्रेस के साथ लालू जी कभी भी ऑनेस्ट नहीं रहे हैं, कभी नहीं रहे हैं। हम तो साढ़े चार साल खुद कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे हैं, कांग्रेस से हम आ, मंत्री रहे हैं, सब कुछ रहा राबड़ी दी के, लेकिन उनका जो भाव हमेशा रहा वो कांग्रेस के प्रति ईमानदार भाव नहीं रहा। लेकिन अगर आप लोकसभा का देखिएगा तो 2009 का लोकसभा देखिए, लास्ट लास्ट मोमेंट तक करते हुए और फिर अंतिम समय में उन्होंने गठबंधन तोड़ दिया। कांग्रेस हाईकमान इस बात को समझने को तैयार ही नहीं है। जिस कांग्रेस पार्टी के अपने इतने वर्कर थे, धीरे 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 सब वर्कर छूट गए। आरजेडी हमेशा ये चाहती है कि हम हमारे आगे और हम बड़े भाई की भूमिका में रहे।
लेकिन अभी जो चुनाव हो रहा है उसमें किसका चेहरा काम आएगा, मोदी का या नीतीश कुमार का?
नीतीश जी ने तो बार बार कहा है कि ना हम कम्युनलिज्म, ना हम करप्शन, ना हम थ्री सी, ना हम क्राइम, ये तीनों चीज पर हम कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे।
सबसे बड़ा सवाल कि नीतीश कुमार जी का की उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है, उनके बाद जेडीयू को कौन संभालेगा, किसके हाथ में होगा जेडीयू, ये सबके जहन में सवाल है।
और उनका उनका उम्र देखिए तो अभी हमको नहीं लगता है कि नीतीश जी को अपने उत्तराधिकारी खोजने की आवश्यकता है। समय आएगा तो निश्चित रूप से अपने उत्तराधिकारी को भी खोजने का काम करेंगे।
क्या नीतीश कुमार की उम्र ही क्या है अभी?
मगर
नीतीश कुमार तो अभी अगले दस साल तक खनक के साथ बिहार की राजनीति में अपना दमखम दिखाते रहेंगे। तो देश भर में चुनावी डुगडुगी बज चुकी है, बिहार में एनडीए में सीटों का बंटवारा भी हो चुका है, सारे उम्मीदवार के नाम भी तय हो गए हैं, लेकिन इंडी गठबंधन में अभी घमासान मचा हुआ है। lalu yadav छः से ज़्यादा सीट कांग्रेस को देने को तैयार नहीं है और कांग्रेस जिन सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती थी उन सीटों पर lalu yadav ने पहले ही उम्मीदवार उतार दिया। सीट शेयरिंग फाइनल हुआ नहीं, सिंबल बांट दिया। तो अभी भी पेच फंसा हुआ है। अभी मेरे साथ हैं जेडीयू के कद्दावर दलित नेता ashok chaudhary जी, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, बिहार सरकार के मंत्री भी हैं। इनसे बात करेंगे बिहार की राजनीति पर। सर, अभी बिहार में एनडीए ने सब कुछ फाइनल कर लिया, उम्मीदवार तय हो गए, सीट तय हो गया, इंडी गठबंधन में रार मचा हुआ है, उसका कितना लाभ मिलेगा इंडी इंडिया गठबंधन?
देखिए, <clears throat> तो बात हम बताना चाहते हैं कि अगर आप lalu prasad yadav जी के हम कांग्रेस के साथ राजनीति की अगर आप चर्चा करिएगा, गठबंधन की चर्चा करिएगा, तो लालू जी का अगर इतिहास देखिएगा कांग्रेस के साथ गठबंधन के संबंध को, तो कांग्रेस के साथ लालू जी कभी भी ऑनेस्ट नहीं रहे हैं, कभी नहीं रहे हैं। हम तो साढ़े चार साल खुद कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे हैं, कांग्रेस से हम आ, मंत्री रहे हैं, सब कुछ रहा राबड़ी दी के, लेकिन उनका जो भाव हमेशा रहा वो कांग्रेस के प्रति ईमानदार भाव नहीं रहा। जो एक अलायंस पार्टनर का भाव होना चाहिए कि हमारे साथ साथ मेरा अलायंस पार्टनर भी ग्रो करे, जो नीतीश जी का भाव है कि हम भी ग्रो करें, हमारे अलायंस पार्टनर भी ग्रो करें, उन मेरा फ़ायदा उनको मिले, उनका फ़ायदा हमको मिले। ये एक आ, आ, मतलब जिसको बोलते हैं कि एक म्यूचुअल ट्रस्ट जिसको कहते हैं। लेकिन अगर आप 2009 देखिए, 2009 में आ,
मुझे जहाँ तक याद है कि जब आप कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष थे तो सबसे ज़्यादा सीटें कांग्रेस को मिली, कांग्रेस लड़ी और ज़्यादा सीट जीती भी।
नहीं, उसका कारण ये था कि नीतीश जी ऑनेस्ट थे, जो गठबंधन को लीड कर रहे थे वो ऑनेस्ट थे, वो ईमानदार थे।
मतलब लालू जी की वजह से नहीं, नीतीश जी की वजह से सीटें मिली।
लालू जी तो आठ से नौ सीट देना चाहते थे, कहते थे तीन सीट है, छः ले लो, छः से पेट नहीं भरता है तो नौ ले लो और इससे तुम्हारा क्या बनता है। बट नीतीश जी थे कि उन्होंने कहा, दो तीन राउंड की बैठक हुई जब हम लोग, तो नीतीश जी ने कहा कि नहीं ठीक है चालीस सीट दे दीजिए। उसके बाद तीन सीट एनसीपी के लिए छोड़ा गया था, मगर एनसीपी तीन सीट तैयार नहीं हुआ, तो वो तीन सीट में एक एक सीट सबको बांटे नीतीश जी ने कि एक लालू जी लेंगे, एक नीतीश जी लेंगे, एक कांग्रेस लेंगे, तो हम इकतालीस सीट पर लड़े। लेकिन अगर आप लोकसभा का देखिएगा तो 2009 का लोकसभा देखिए, लास्ट लास्ट मोमेंट तक करते हुए और फिर अंतिम समय में उन्होंने गठबंधन तोड़ दिया। कांग्रेस इंतजार में रही, उसके बाद दिल्ली से पटना चले आए और उन्होंने सभी सीटों पर घोषणा कर दी। फिर कांग्रेस को अकेले लड़ना पड़ा। उस समय अनिल शर्मा जी अध्यक्ष थे। फिर 2014 में आइए, उस समय कांग्रेस के हम प्रदेश अध्यक्ष थे। हमारे समय में उन्होंने जो सीटें दी वो सब सीटें घोषणा करके और वहाँ से पटना वापस आए। और पटना आने के बाद हमारे उस समय महामंत्री सीपी जोशी जी थे, वो बार बार फ़ोन लगा रहे थे, ये फ़ोन नहीं उठा रहे थे। और उसके बाद उन्होंने कौन सी सीटें दी, दिया उन्होंने नालंदा, उन्होंने दिया पटना साहिब, उन्होंने दिया तो जो एक हाँ, सासाराम, औरंगाबाद और हमें मिला किशनगंज।
जो आप जीत ही नहीं सकते।
तो मतलब अब चौदह के बाद फिर हुआ उन्नीस में, उन्नीस में भी आ, वही हाल चल रहा गठबंधन का। अब फिर आया इक्कीस, चौबीस, तो चौबीस में भी अब देख लीजिए कि लोग परेशान हैं।
इक्कीस, चौबीस, चौबीस।
अब है कि जो लोग भी पार्टी के साथ लगा हुआ है, क्योंकि हम कांग्रेस का हमारा बैकग्राउंड रहा है और हम हमारा छोड़ने का भी आ, मकसद पार्टी यही था कि आप जिसके साथ आप काम कर रहे हैं, आप जो भी चाहते हैं वो आप वो देंगे नहीं लास्ट मोमेंट में, तो आप तो पाँच साल आपका बर्बाद हो गया।
जो भी लोग लगे हुए हैं अपने अपने क्षेत्र में, सब सीट उलट पुलट कर देते हैं।
और कार्यकर्ता भी एक्टिवेट नहीं होंगे, खत्म हो जाएंगे।
तो वही वही करना चाहते हैं ना, ये कांग्रेस को सशक्त और मजबूत करना नहीं चाहते हैं, लेकिन कांग्रेस को जिंदा रखना चाहते हैं। कांग्रेस हाईकमान इस बात को समझने को तैयार ही नहीं है। जिस कांग्रेस पार्टी के अपने इतने वर्कर थे, धीरे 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 सब वर्कर छूट गए। जिनको राजनीति करना है उन्होंने समझा कि अब कांग्रेस में हमारा राजनीतिक भविष्य है नहीं, तो वो किनारे लग गए। ये तो गनीमत मारिए कि 2015 में महागठबंधन हुआ, जिसमें नीतीश कुमार ने इकतालीस सीटें दी और अपनी सिटिंग सीटें जहां पर उनका सिटिंग एमएलए था वो सब सीटें कांग्रेस को दिया। सात ऐसी सीटें जहां पर उनका विधायक था वो सब सीटें उन्होंने दिया कांग्रेस को, और हम उन उनतीस सीट जीते।
लेकिन नीतीश कुमार जी के साथ कांग्रेस का रिश्ता सुधरा है, उसकी वजह माने जाते हैं ashok chaudhary।
नहीं नहीं, देखिए रिश्ता का नहीं भाई, ऐसा है कि हम आपके घर जाएं, आप कितना आदर सम्मान करते हैं, मेरा संबंध तो उस पर ना बनता है। अब आप हमको बुला लीजिए और आप हमको ना, हम इंतजार में बैठे हुए हैं थाली लगा के, ना खाना आ रहा है ना पानी आ रहा है, खाली बोल रहे हैं लाओ लाओ लाओ, चार घंटा बैठा कर और एक रोटी खिला के, ना सब्जी है ना दाल है, अब कहिए ठीक है चल प्रणाम, तो क्या करिएगा? वही कांग्रेस के लिए करते हैं ये।
कितना फायदा मिलेगा एनडीए को इसका, जो लड़ाई चल रही है lalu yadav और कांग्रेस?
ये फायदा तो मिल भी करेगा ना, फायदा मिल नहीं मिलने का फायदा तो मिलेगा ही भाई। एक अब हम आरजेडी हमेशा ये चाहती है कि हम हमारे आगे और हम बड़े भाई की भूमिका में रहें। हमको कांग्रेस का अगर सब जगह कांग्रेस लड़ जाता है तो हमारे जो वोटों का बिखराव होगा, तो वो भी नहीं चाहते हैं। और कांग्रेस उस चक्कर में रहता है कि हमको लालू के साथ रहना पड़ेगा, तो कांग्रेस वो तैयारी भी नहीं करती है। जो मजबूत मजबूत कांग्रेस के लोग थे, जो हर तरह से अपने को सक्षम मानते थे, और वो किसी न किसी पार्टी में किनारे लग गए। आज भी जो कांग्रेस के पास बचे हुए लोग हैं, उनकी उन, उन, उनके पास उतनी शक्ति नहीं है कि वो चुनाव जाकर, भाई चुनाव लड़ना नहीं है ना, सिर्फ चुनाव लड़ के चुनाव जीतना भी तो एक जरूरी है। आपके पास वैसे संवेदनशील लोग होने चाहिए, आपके पास वैसी टीम होनी चाहिए, वैसे आपके कार्यकर्ता हो जाए जिनको आपके ऊपर होप हो कि भविष्य में ये आदमी, अब ये मालूम चलेगा कि आदमी आने, आने वाले समय में झंडू होगा तो क्या आदमी आपके पास रहेगा। आपके पास पैरवी, आप फोन लगा के किसी पदाधिकारी को, किसी अधिकारी को, किसी राजनेता को पैरवी करते हैं, आपका पैरवी कोई नहीं सुनेगा, तो आपके पास नहीं आगे किसी दूसरे राजनेता के पास जाना शुरू कर देगा। सिंपल बात है।
लेकिन अभी जो चुनाव हो रहा है उसमें किसका चेहरा काम आएगा, मोदी का या नीतीश कुमार का?
देखिए, मोदी और नीतीश कुमार, इन दोनों का बड़ा लीथल कॉम्बिनेशन। मोदी जी ने इस देश में कहीं ना कहीं प्रॉस्पेरिटी का, इस देश में कहीं ना कहीं जिसको बोलते हैं नेशनलिज्म का, इस देश में कहीं ना कहीं धर्म का, इस देश में कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि सक्षम व्यक्ति है, इसका उन्होंने परसेप्शन बनाने में ये सक्षम हो पाए हैं कि लोगों को ये विश्वास हो गया है कि मोदी जी के हाथ में देश सुरक्षित। और माननीय नीतीश जी ने डिलीवर्ड करके लोगों को काम दिखा के कि जिस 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 चीज़ों का माननीय नीतीश जी ने कमिटमेंट किया कि हम ये करेंगे, हम ये करेंगे, हम ये करेंगे, हम ये करेंगे, वो सब काम उन्होंने ससमय करके दिया लोगों को। तो लोगों को इनके कामों पर विश्वास है कि भाई नीतीश जी एक अच्छे राजनेता हैं, इनके ऊपर ना भ्रष्टाचार का आरोप है, ना इनके ऊपर परिवारवाद का आरोप है, ना इनके ऊपर क्या बोलते हैं फेवरेटिज्म का आरोप है, ना इनके ऊपर क्या नाम है जिसको बोलते हैं किसी धर्म और जाति के लोगों को पक्षपात का आरोप है। तो नीतीश जी का जो पूरी पूरा व्यक्तित्व है वो एक ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी, एक जिसको बोलते हैं अभिभावक का, एक गार्जियन का, एक व्यक्ति जिसने बिहार के पूरे इमेज को देश दुनिया में बदलने का काम किया, तो वो एक साथ में हमारे है। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो बड़ा लीथल कॉम्बिनेशन है।
लेकिन अशोक जी, एक सवाल उठता है कि नीतीश कुमार अपने सेकुलर क्रेडेंशियल को लेकर हमेशा सजग रहे हैं, बीजेपी के साथ सालों साल शासन किया लेकिन कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। अब जब बीजेपी ज़्यादा रेडिकल हिंदुत्व को लेकर नजर आ रही है, कैसे अपने सेकुलर क्रेडेंशियल को बचा पाएंगे?
देखिए, हर एक पार्टी की अपनी आइडियोलॉजी होती है, अपनी आस्था होती है, लोगों का अपना कमिटमेंट होता है। नीतीश जी ने तो बार बार कहा है कि ना हम कम्युनलिज्म, ना हम करप्शन, ना हम थ्री सी, ना हम क्राइम, ये तीनों चीज़ पर हम कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करें। आज आप देख लीजिए कि 18 साल पहले नीतीश जी के आने के पहले का बिहार में कितना कम्युनलिज्म था, कितने हिंदू मुस्लिम राइट होते थे, जबकि नीतीश जी भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे। जबकि नीतीश जी लंबे समय तक इन 18 साल में 2-3 साल को छोड़ दीजिए तो ये लगभग 15 साल भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे, लेकिन एक भी धार्मिक उन्माद इस प्रदेश में हुआ हो, एक भी जगह कहीं बंद हुआ हो, हमारा कोई जिला बंद हुआ हो, कहीं नरसं नहीं नहीं नरसंहार तो जातीय उन्माद की बात करें, हम धार्मिक उन्माद की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप रेडिकल हिंदुज्म की बात की, उस पर हम कह रहे हैं कहीं पर होने दिया। रात रात भर मुख्यमंत्री जगते हैं, अपने पार्टी के लोग, विरोधी लोग, जो सबको एक्टिवेट करते हैं कि भाई देखिए वहाँ पर परिस्थितियां जो है उसको नियंत्रण करिए, वहाँ जाइए, अपने लोगों को फ़ोन करिए। मतलब he is a totally different personality all together, तो उसका फ़ायदा तो मिलेगा ही।
सबसे बड़ा सवाल कि नीतीश कुमार जी का की उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है, उनके बाद जेडीयू को कौन संभालेगा, किसके हाथ में होगा जेडीयू, ये सबके जहन में सवाल है।
अच्छा, आप हमको ये बताइए कि यूएस प्रेसिडेंट, उनकी क्या उम्र है?
जो सबसे बड़ा और सबसे ताकतवर देश है इस दुनिया का, जिसके पास इकॉनमी, जिसके पास संपदा और जिसके पास टेक्नोलॉजी, जिसके पास मतलब हर तरह से जिसको बोलते हैं संपन्न देश है, जो डिक्टेट करता है दुनिया को किस तरफ लेफ्ट जाना है कि राइट जाना है, मोर और लेस, उसके प्रेसिडेंट की उम्र क्या है? ये बार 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 नीतीश जी के ऊपर उठाया जाता है और उनका उनका उम्र देखिए। तो अभी हमको नहीं लगता है कि नीतीश जी को अपने उत्तराधिकारी खोजने की आवश्यकता है। समय आएगा तो निश्चित रूप से अपने उत्तराधिकारी को भी खोजने का काम करेंगे, मगर अभी ये नीतीश जी का समय उत्तराधिकारी खोजने का नहीं है, क्योंकि अभी इनसे ज़्यादा ज़्यादा उम्र के नीतीश जी तो एक प्रदेश चला रहे हैं और एक इतना सशक्त और मजबूत देश चलाने वाला व्यक्ति जो है इनसे 10 साल 11 साल बड़ा है। तो आप फिर why you are coming to Nitish ji, a person who is 86, 85, 86 year old, even if he can run US as a US president, what is harm in Nitish Kumar running a state like Bihar?
और, और प्रधानमंत्री मोदी भी तो बड़े हैं उनसे उम्र में,
तब जब वो लोग देश चला सकते हो तो नीतीश जी पर यह प्रश्न क्यों आता है?
तो विरोधी क्यों उठाते हैं सवाल?
अब विरोधी का क्या है? विरोधी के पास, क्योंकि नीतीश जी के पास अब कुछ ऑप्शन ही नहीं, नीतीश एक्सेप्ट this, Nitish ji के पास सिर्फ दो ही बात लोग कहते हैं नीतीश जी के लिए, एक कि नीतीश जी के बाद कौन, तो भाई नीतीश जी के बाद जब परिस्थितियां आएगी तो देखा जाएगा। I think he is matured enough. Nitish ji इतने मैच्योर्ड हैं कि अपने उत्तराधिकारी का कहीं ना कहीं खोज करेंगे, किसी न किसी को अपना सक्सेसर बनाएंगे। दूसरी बात कि नीतीश जी के बारे में कहा जाता है कि नीतीश जी जो हैं उसमें चले गए, फिर इसमें चले आए, फिर उसमें चले गए। That is only ten percent of Nitish Kumar, that is only ten percent of Nitish Kumar. Nitish Kumar का वो दस प्रतिशत है, लेकिन नब्बे प्रतिशत नीतीश जी, नीतीश जी एक राजनीतिक व्यक्ति हैं, एक पार्टी के संस्थापक हैं, एक पार्टी को चलाते हैं। उस पार्टी के हित को देखते हुए नीतीश जी ने, ठीक है, अपने पार्टी के हित को देखते हुए अपने लोगों के कहने पर कुछ निर्णय उन्होंने किए। कभी भारतीय जनता पार्टी को छोड़ दिए, महागठबंधन का निर्माण किया, महागठबंधन में भी उन्होंने लोगों को अपनी धमक दिखाई कि कैसे हम भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर हम रोक सकते हैं, और उन्होंने रोक करके भी दिखाया। 2020 में भारतीय जनता पार्टी के साथ गए, इसमें भी कहीं दो मत नहीं है कि उनके साथ क्या किया गया। 43 सीट पर आने लायक तो व्यक्ति तो नीतीश कुमार जी का कहीं नहीं है, कतई नहीं है।
अकेले भी चुनाव लड़ेंगे तो तैंतालीस सीट नहीं आएगी, तो गठबंधन में तैंतालीस सीट आई, कहीं ना कहीं साजिश हुई, वो अब अलग बात है, छोड़ दीजिए उसको।
लेकिन ये साजिश दोहराई जा सकती है नीतीश कुमार के साथ, बीजेपी फिर कर सकती है खेला।
भाई ऐसा है कि हम तो आप, आप हमको कहिए कि भैया हम श्रीकांत जी आप बोले कि भाई चलिए ashok chaudhary जी हम ठंडा पी के आते हैं और गाड़ी में बैठा लीजिए, और उसके बाद लगे चौराहा पर हमको पीटने के लिए, अकेले हम हैं पकड़ के पीट पाट करके और हमको अब चौराहा पर गिरा दीजिए, तो अभी तो धोखा हो गया ना भाई, तब बार बार थोड़ी धोखा हो सकता है, हम भी सजग रहेंगे।
भाई धोखा तो बीजेपी दे चुकी है।
नहीं नहीं, अब बीजेपी दिया किसने दिया हम उस पर चर्चा नहीं करना चाहते हैं, बट कोई ना कोई राजनीतिक साजिश हुई हमारे साथ जिससे हम तैंतालीस सीट पर आ गए। तो नीतीश कुमार जो व्यक्ति इतना काम प्रदेश में किया तो निश्चित रूप से उनको भी आघात लगेगा कि ऐसा नहीं है कि हमारे पार्टी को ही मार्जिनलाइज कर दिया जाए, तो उन्होंने कुछ निर्णय किया। तो ये नीतीश कुमार टेन परसेंट है, बट नाइन्टी परसेंट नीतीश कुमार क्या है? बत्तीस हजार करोड़, चौबीस हजार करोड़ का बिहार मिला, आज दो लाख सत्तर हजार करोड़ करने में सक्षम हो पाया। इस प्रदेश में हर घर नल जल योजना की शुरुआत इस देश में उन्होंने किया, जो बाहर के राज्यों, राज्यों ने अंगीकार किया। शिक्षा के क्षेत्र में कैसे हमारी बच्चियां पढ़े, कैसे हम आगे बढ़ें, उसके लिए योजना लाए। आप टेंथ पास करोगे तब पैसा, आप ट्वेल्थ पास करोगे बच्चियों को तब पैसा, आप ग्रेजुएट करोगे बच्चियों को तब पैसा। क्यों इस योजना की शुरुआत इसलिए की कि हमारी बच्चियों की संख्या बढ़े पढ़ाई के लिए, रुचि बढ़े पढ़ाई के लिए, हमारे माँ बाप उनको पढ़ाएं। क्यों एट्थ के बाद सेवेंथ के बाद जब उन्होंने देखा कि लड़कियां के ड्रॉप आउट रेट बहुत ज़्यादा है, उन्होंने पोशाक योजना शुरू की कि गरीब के बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं, उनके पास अच्छे कपड़े नहीं होते हैं, तो जब बच्ची सियानी हो जाती है तो लोग स्कूल भेजते नहीं हैं। ये माननीय नेता का सर्वे है, रिसर्च है, इनकी दूरदर्शिता है, और उन्होंने पोशाक योजना की शुरुआत की। आज देखिए इंटरमीडिएट की जो परीक्षा हुई है उसके रिजल्ट देखिए, कल ही आई है परसों रिजल्ट, बच्चियां ज़्यादा हैं हमारे यहाँ। तो कहीं ना कहीं वो एक, एक दिन में तो कोई योजना फलीभूत होता नहीं है ना, उसके लिए सतत प्रयास करना पड़ता है। तो नीतीश जी की योजना नल घर, हर घर नल का जल, शिक्षा पर जो उन्होंने काम किया, हर घर बिजली योजना जो उन्होंने शुरू की, हर घर, हर घर जो उन्होंने नली गली की योजना, तो बहुत सी ऐसी योजनाओं की माननीय नेता ने शुरुआत की। जल जीवन हरियाली क्या था, जब झारखंड अलग हुआ था बिहार, तो हमारे यहाँ कितना प्रतिशत हमारे यहाँ फॉरेस्ट का जो कवरेज एरिया था, और आज कितना कवरेज एरिया है। तो ये सब चीज़ें जो है, ये तो ऐसा तो है नहीं कि कोई नीतीश कुमार ने स्कीम लाया, अब नीतीश कुमार कम हो जाएंगे तो सब फॉरेस्ट पेड़ मर जाएगा। तो ये तो आने वाले जनरेशन के लिए उन्होंने डिलीवर्ड किया है ना। तो नीतीश कुमार के बारे में जो लोग बोलते हैं वो टेन परसेंट नीतीश कुमार को बोलते हैं विरोधी, कि ये हैं बूढ़ा हो गए हैं, अब इनको बदल देना चाहिए, उत्तराधिकारी कौन होगा, ये होगा वो होगा, ये सब कि उधर चले गए फिर इधर आ गए। बट नाइन्टी परसेंट नीतीश कुमार ने जो बिहार को डिलीवर किया, जो बिहार की छवि को बदला, आज बिहार देश में एक अग्रणी राज्य है। हम समझते हैं कि बिहार का बजट चार पांच जो राज्य हमारे हैं, जो डेवलप्ड स्टेट्स हैं, उनके पास भी आज हमारा देखिए विकास दर देश के विकास दर से हम आगे बढ़ रहे हैं। तो ये सब किसकी उपलब्धि है? Is that even हम हम bjp के साथ थे तो हमने सात निश्चय एक लाया, तो क्या हम भाजपा इसके साथ आरजेडी के साथ थे तो सात निश्चय एक लाया, हम भाजपा के साथ गए तो हमने सात निश्चय एक बदला नहीं, उसी पर काम हुआ। हम सात निश्चय टू लाए, हम बदल गए, लेकिन हमने नीतीश जी ने योजनाओं से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। हमारे जो प्रदेश की जनता से जो हमने कमिटमेंट किया था, हम वहां कहीं किसी से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया कि हम उस पार्टी से आ गए तो उसने कहा कि योजना बंद कर दीजिए, ये योजना बंद कर दीजिए, अब ये योजना शुरू होगी, नहीं। तो as a person, as a guardian, एक स्टेट के जिसको बोलते हैं स्टेट्समैन के के रूप में, डिप्लोमेट के रूप में, एक राजनीतिक के रूप में, जो एक प्रोग्रेसिव लीडर के रूप में, जो उन्हों, उन्होंने जो प्लान दिया, उन्होंने जो किया, वो उनका 90% नीतीश कुमार है, लेकिन उसकी चर्चा लोग नहीं करते हैं।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे ashok chaudhary को। इन्होंने कहा कि नीतीश कुमार बिहार को आगे ले जाने में क्या उनकी भूमिका रही है, किसी से छुपा नहीं हुआ है। बिहार किस तरह से बदनाम था और आज बिहार को किस नज़र से लोग देखते हैं, ये सबको पता है। तो नीतीश कुमार ने जो कुछ किया है उसे बिहार कभी भुला नहीं पाएगा, कभी नज़रअंदाज नहीं कर पाएगा। और नीतीश कुमार की उम्र ही क्या है अभी, नीतीश कुमार तो अभी अगले दस साल तक खनक के साथ बिहार की राजनीति में अपना दमखम दिखाते रहेंगे।